अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, मेरा नाम ताबिश है और आप देख रहे हैं मेरी ये वीडियो ऑन desi crypto guru। और इस चैनल का सिर्फ एक ही विजन है कि आपको आसान आसान लफ्ज़ों में क्रिप्टो करेंसी के बारे में बताना है, टेक्निकल एनालिसिस के बारे में बताना है और आपको, आपको इतना इक्विप कर देना है बेसिक नॉलेज से कि आप अपने टेक्निकल एनालिसिस खुद से कर सकें। तो यार इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी आगे बताएं ताकि मैं इस चैनल को ग्रो कर सकूं। ये मैंने कोर्स डिज़ाइन किया है उन लोगों के लिए जिन्होंने आज तक कभी ट्रेडिंग नहीं की, इस च-, इस, इस ट्रेडिंग व्यू को नहीं जानते वो, और ये क्या होता है सारा कुछ, इसकी बेसिक सीखने के लिए कि आप अपना, आप अपना स्टार्ट कर सकें ट्रेडिंग का सफ़र। उसके लिए मैंने कोर्स डिज़ाइन किया है। tashify dot com पे जाके आप उसके इंफॉर्मेशन पढ़ सकते हैं। मेरी हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में इस कोर्स का लिंक अवेलेबल है। तो इस कोर्स को आप अगर मुझसे ख़रीद के करना चाहते हैं, मुझसे ख़रीद के करें या कहीं और से बेसिक कोर्स ज़रूर कर लें क्योंकि वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, और उसके बाद आ जाते हैं, आपको शायद लग रहा होगा कि मेरी लिपसिंग जो सी है वो मैच नहीं कर रही है अभी, क्योंकि मैं ये वॉइस ओवर कर रहा हूँ शुरू के तीन मिनट इस वीडियो के, जिसमें मैंने आपको इंट्रोड्यूस करवाना था अबाउट इस, this video, उसमें ये, ए, मेरी वॉइस थोड़ी सी ख़राब थी। तो बहरहाल जी, ये एक हमारा, अ, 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 desi crypto guru का टेलीग्राम का चैनल है, इसको जाकर लाइक करें प्लीज़। ये वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको इसका भी लिंक मिल जाएगा। एक छोटी सी कम्युनिटी बिल्डअप करने की कोशिश कर रहे हैं जहाँ पर हम एक दूसरे को सिखा सकते हैं। कल रात को मैंने इस बुल रन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट कॉइन्स हैं उनके अंदर, अंदर चार्टिंग करके जो मैं आपको भी तरीका सिखाऊंगा, और this can help you, this can help you for your charting, uh, in, in, in next, in the remaining bull run. और इस तरह से आप ये फाइंड आउट कर सकते हैं कि मैंने बाय कहाँ पे करना है, सेल कहाँ पे करना है। मैंने इसको स्विंग ट्रेडिंग के स्टाइल में किया है क्योंकि मैं स्विंग ट्रेडिंग करता हूँ। I, I don't have so much time now this, तो इसमें यह है कि मैंने बाय जोन बना दिए हैं हर कॉइन के, और वो जो सी मैंने ड्राइंग्स हैं अपने उस टेलीग्राम के चैनल में पोस्ट कर दी, उसको आप जाके देख सकते हैं। प्लीज़ ज्वाइन करें और उसको, उसको भी देखिए। लेकिन ये मैंने कैसे की हैं, ये जो अगला स्विंग का बनेगा वो कहाँ पे बनेगा और स्विंग होके जब नीचे आएगी तो वो कहाँ तक आएगी, ये इस वीडियो में मैं आपको सारा सिखाने लगा हूँ कि ये जब बुल रन स्टार्ट हुआ था मैंने कैसे सिंपल एक लाइन ड्रॉ करके, एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके उसके ऊपर ये बेस किया है। बहुत सारे लोग अपना अपना डिफरेंट स्टाइल का एनालिसिस करते हैं, ये एक तरीका है। इसके साथ आपने और चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं, आर एस आई, आपके जो फेवरेट जितने भी, अ, वो हैं आपके, अ, इंडिकेटर्स हैं, उनको आप इसमें इस, इसके साथ ऐड कर सकते हैं। Again you do a basic education on this. और उसके बाद, अच्छा, एक मैंने आपको बात ये बतानी थी कि एक चैनल है क्रिप्टो बैंटर, उसको देखना शुरू करें, आपको बड़ी इंफॉर्मेशन मिलेगी। And they actually use the similar way of simple simple trend line way, कहाँ पर बाय करना है, कहाँ पर सेल करना है। But of course you, you should also follow the news अगर आपने इसमें इसके इस काम में पैसे कमाने हैं तो। ये एक, अब मैं एक चार्ट खोल रहा हूँ आपके लिए के एस एम का। के एस एम की मैंने ड्राइंग की हुई है, मैं एक नया चार्ट खोल रहा हूँ क्योंकि मैंने बाइनांस के ऊपर जो डाटा आ रहा था उसके ऊपर की हुई है। मैं कू कॉइन पे खोलता हूँ अभी।
और इसके अंदर आगे चल के इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल स्टार्ट से कि जब ये बुल रन स्टार्ट हुआ था उस दिन से लेके आपने अपनी वो ट्रेंड लाइन कैसे बनाई और आपको नजर आएगा कि कैसे बार बार प्राइस उसी ट्रेंड लाइन के ऊपर आके सपोर्ट लेके वापस अगला नेक्स्ट हाई बनाती है। And if you know that कि नेक्स्ट हाई कहाँ तक जाएगा, जो कि मैं सिखाऊंगा इस वीडियो में, और उसके बाद जब नीचे आ रही होगी तो मैक्सिमम कितना नीचे आ सकती है, वो लेवल्स क्या होंगे, वो भी मैं इस वीडियो में सिखाऊंगा। इसको एंड तक देखें, ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी वीडियो। तो इसमें देखें, ये इसमें एक सिंपल ट्रेंड लाइन भी लगा, हम डाटा कट कर देते हैं सब, क्योंकि मैं आपको सिखाने के लिए, वरना तो आज अगर इधर डाटा है तो मैं क्योंकि आपको बिल्कुल स्टार्ट से सिखाना चाहता हूँ, लेकिन अगर आप इधर डाटा है तो आप सिंपल एक ट्रेंड लाइन इस तरह से लगाएंगे, ये that, that, that's a trend line, ठीक है, कुछ भी नहीं है। अच्छा, लेकिन मैं बताता हूँ इसकी अहमियत क्या है, मैं आपको भी सिखाता हूँ। लेट से हम चले जाते हैं जी, किस दिन ये बुल सेशन स्टार्ट हुआ था, 21 जुलाई को, हम चले जाते हैं जी 20 जुलाई को। लेट से आज 20 जुलाई है, ठीक है, लेट से आज बीस, 20 जुलाई है और ये मैं इस वक्त डेली की कैंडल देख रहा हूँ और अभी हमने आर कोई आर एस कुछ भी नहीं, सिंपल कुछ लाइंस लगा के हमने एक चीज़ को फाइंड आउट करने की कोशिश करनी है। और आपने देखा कि जी मार्केट गिरी और फिर थोड़ी ऊपर गई और फिर नीचे गिरी है ना, मार्केट गिरती जा रही, कुछ नहीं पता इसने अभी आगे और गिरना है या आगे चलना है। लेकिन <coughs> अगला दिन आता है मार्केट और नीचे गिरती है, फिर अगला दिन आता है और आपके पास, अ, 21 जुलाई को एक बड़ी स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल बनती है। अच्छा, मेरे कोर्स में आप मेरे कोर्स से ना सीखें, किसी और के कोर्स से जाके सीख लें, लेकिन ये छोटी छोटी बेसिक चीज़ें अगर आप एक स्ट्रक्चर में सीख लेंगे, देखिए यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं और बहुत अच्छी वीडियोस पड़ी हुई हैं, लेकिन आप सारी की सारी वीडियोस को कंबाइन करके एक मीनिंगफुल स्ट्रक्चर में एक कोर्स में सीख सकते हैं। तो किसी और का कोर्स करें या यूट्यूब से सीख लें या मेरे कोर्स से सीखें, लेकिन बेसिक्स ऑफ ट्रेडिंग ये अगर आप सीख लेते हैं, आपको बिलीव में किसी के सिग्नल्स की जरूरत नहीं है। You can develop your own strategy. अच्छा, हम इसमें चले जाते हैं कि जी हमारे पास ग्रीन कैंडल बनती है, नीचे वॉल्यूम्स भी बनते हैं और हम कहते हैं कि जी ओके, अब अगले दिन पता नहीं क्या होना है, हमें नहीं पता। So you will not open position here, you know, you don't know what happen, you need higher higher और you need some, some confirmation कि यार ये अप, अप ट्रेंड शुरू हो गया। तो सबसे पहले आप कहते हैं कि यार अच्छा ये ग्रीन कैंडल बनी है, आप एक सिंपल सी लाइन, एक सिंपल लाइन, आप एक ऐसी लाइन इस तरह से लगा लें, ठीक है। देखिए प्राइस ने यहाँ पर भी टच किया है, यहाँ पर भी टच किया है, यहाँ पर भी टच किया है। मैं इस लाइन को थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ आपके लिए और इसको रेड कलर का कर देते हैं क्योंकि ये हमारे लिए एक तरह की रेजिस्टेंस का काम करेगी। ये आपने लाइन लगा ली है and if the price goes above that it means के इस, इस, इस ये जो, ये जो एक ट्रेंड डाउन ट्रेंडिंग थी, डाउन ट्रेंड था, उसके, उसकी जो एक लेवल रेजिस्टेंस लाइन थी, जो ट्रेंड लाइन थी डाउन ट्रेंड में, उसको ब्रेक किया है। तो it's, it means it can be a up trend now, it can be a trend reversal, ठीक है। लेकिन यही खाली चीज़ नहीं होती, आपको बहुत सारी चीज़ें देख रहे होते हैं, आप आर एस आई देख रहे होते हैं, आप कैंडल की जो स्ट्रक्चर है इसको प्राइस एक्शन कहते हैं, आप उसको पढ़ रहे होते हैं, वॉल्यूम्स क्या है, बहुत सारे डिफरेंट इंडिकेटर्स हैं। लेकिन आज हम बिल्कुल सिंपल एक मैं आपको तरीका बता रहा हूँ। आपने लाइन लगा ली, अगले दिन आपने देखा जी एक कैंडल बनती ग्रीन, उससे अगले दिन आपने देखा प्राइस जो है वो क्लोज हो रही है इस वाली रेड लाइन के ऊपर। Very good, you have already two days data, जो कि बहुत थोड़ा सा डाटा है, लेकिन you can actually something do like this. आप कहेंगे यार ये प्राइस जो है ना ये इस तरह चल रही है, ये एक लंबी सी लाइन लगा दी आपने, ठीक है। इस लाइन को हम आगे जाके चेंज कर सकते हैं जैसे जैसे हमारे पास डाटा और आ जाएगा, लेकिन अभी आपने एक लंबी सी लाइन लगा दी है, इसको लेट से हम ग्रीन कलर का कर देते हैं आसानी के लिए, ताकि आप लोगों को लगे कि हाँ भाई ये एक सपोर्ट का काम करेगी। आगे हम आगे चलते हैं, अगले दिन एक, एक और ग्रीन कैंडल बनती है और ये ग्रीन कैंडल इस रेड, रेड लाइन से ऊपर बनी है। इसका मतलब है कि जो डाउन ट्रेंड में जो एक रेजिस्टेंस चल रही थी, डाउन ट्रेंड में जो हमने एक सिंपल सी लाइन लगाई थी उसको ब्रेक करके ऊपर चली गई है price, but it can go back, you, you never know. But actually you can open a position here, but I would wait for a confirmation, क्योंकि अभी ये फुल ऊपर, इससे पिछले वाले दिन की कैंडल उस ग्रीन लाइन के ऊपर क्लोज हुई थी, very good, but I need another confirm, क्योंकि नॉर्मली होता ही है कि ये एक कोई भी एक रेजिस्टेंस ब्रेक होती है और वापस उसमें प्राइस नीचे चली जाती है, तो आपने कंफर्मेशन पे खोलनी है। एक रेड कैंडल बनती है, आपके पास एक, आपके पास एक क्या इस, इसको जो मर्जी नाम दे लें, शूटिंग स्टार कह लें, इन्वर्टेड डोजी नहीं, इन्वर्टेड हैमर कह लें, it's it's a very very weak candle ऊपर गई है, नीचे आके यहाँ पे प्राइस बंद हुई है। तो next day price can go down, I can already see that. I mean of course it's old data, हर कोई कहता है कि आप ओल्ड डाटा के अंदर तो पहले से पता होता है, लेकिन if you practice it again and again you can start reading the candles and the meaning of those candles. ठीक है, इस कैंडल्स के पीछे कुछ मीनिंग्स हैं। मीनिंग क्या है जी, प्राइस ऊपर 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 गई है, यहाँ से रिजेक्शन होते होते यहाँ पर नहीं रुकी, रिजेक्शन होकर इधर आके बंद हुई है, लेकिन ये अभी भी इस लाइन को रिस्पेक्ट कर रही है जो हमने पहले लाइन, दूसरे दिन हमने लाइन लगाई थी, ठीक है, उस लाइन से नीचे नहीं जा रही, देखें आगे क्या होता है, और अगले दिन नीचे जाती है प्राइस, ठीक है, इसके बाद नीचे जाती है। It's still possible कि ये जो एक रेड लाइन है ये प्राइस होके, प्राइस ऐसे होके नीचे चली जाए, ठीक है, लेकिन हम अगला दिन देखते हैं and you have a green candle, you have a, you don't know कि अगले दिन क्या होने वाला है, लेकिन अब ये मार्केट बड़ी न्यूट्रल सी चल रही है ना, ऊपर जा रही है नीचे, बड़ी डोजेस टाइप बन रही है, ठीक है जी, कोई स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग सिग्नल नहीं दे रही कैंडल, ठीक है जी। And now you have some up movement, price ऊपर जाना शुरू हो गई है। You can open a position, you can open a position here, you can open a position here, ठीक है। आप ये कह सकते हैं कि जी ब्रेकआउट हुआ, टेस्ट किया है और फिर प्राइस ऊपर गई है, लेकिन ये नीचे आ गई। किसको टेस्ट करना है? रेड लाइन को। अभी हमारे पास लेट से ग्रीन लाइन नहीं है, Oh, wait a minute, what I have, अभी हमारे पास ग्रीन लाइन नहीं है, ये अपनी रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, नीचे आई और वापस नहीं गई और फिर ऊपर की तरफ चलना शुरू हो गई। तो you can actually open a position here also, but I would not open a position there. Anyways that's another topic. हमने अभी ये इस ग्रीन लाइन को समझना है, ये क्या करेगी क्या। This is, this is very very good. And then you have this, and actually at that time you have more data. You can actually, if you want, you can actually do like this, like this. Look, you have, before you have only 2 days data like this, क्योंकि आपने यहाँ पर इस वाली कैंडल को देख के ग्रीन लाइन लगाई थी। अब आपके पास 1 2 3 दिन का डाटा, आप अपने रेफरेंस को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं। अब देखें, अब कितनी, तो ग्रीन लाइन कितनी दफ़ा टच हो रही है इन कैंडल्स को, 1 2 3 4 5 6, 6 कैंडल्स को ग्रीन लाइट लाइन टच हो रही है, यानी कि प्राइस इस ग्रीन, इस, इस वाले लेवल को 6 दफ़ा रिस्पेक्ट कर चुकी है। आपने पहले इधर लगाई थी, आपके पास डाटा नहीं था यहाँ तक, अब आपके पास कितने दिन का डाटा आ गया, तो आपने थोड़ी सी अपनी लाइन को इंप्रूव कर लिया है। You can do that. And please इस वीडियो को अंत तक देखें, मैं आपको बिल्कुल कंप्लीट सारा समझा दूंगा कि ये why I am doing this, ठीक है। आगे देखें, और कुछ लोग कहते हैं यार ये सिंपल एक लाइन लगा, okay you can do so much complex thing, you can do in a very simple way, it's everyone style. आपके पास रेड कैंडल बनती है, आपकी प्राइस अब उस लेवल से नीचे जाने लगी है, ए, और फिर एक बड़ी ग्रीन कैंडल बनती है और प्राइस उसी ग्रीन कैंडल के प-, ग्रीन लाइन के पास है। तो आप देख रहे हैं कैसे इस ग्रीन लाइन को रिस्पेक्ट कर रही है प्राइस मार्केट। ये ट्रेंड, ट्रेंड लाइन बोलते हैं, ये ट्रेंड लाइन एक सपोर्ट का भी काम कर रही है इस वक्त, ठीक है। अब आगे चलते हैं, ग्रीन कैंडल, अब थोड़ा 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 तेज चलते हैं, एक बहुत बड़ी रेड कैंडल आपके पास बनी है, एंड फिर आगे चलते हैं। You see that, you see that कि रेड कैंडल बनी है, प्राइस नीचे गई है, but it went back up to above this green candle. और नीचे देखें, ये जो ऊपर गई है प्राइस, इसकी कितनी स्ट्रेंथ है, इसके पीछे स्ट्रेंथ कितनी है, नीचे वॉल्यूम्स देखें जरा कितने वॉल्यूम्स हैं, ठीक है। सो ऑलवेज आपकी कैंडल का साइज बहुत बड़ा हो सकता है, लेकिन अगर पीछे वॉल्यूम ही नहीं है कोई, तो it, it, it can not be, it can be a weak move in either way, ठीक है जी। अब आगे चले, आपने देखा रेड कैंडल बनी, इस ग्रीन लाइन के ऊपर तक आई है प्राइस और फिर ऊपर चली गई है। And if you want, I don't know, if you want you can actually improve your level here now. So now you have, now you can say that price has gone up, tested it one again one time and tested it again, and it's, it's no problem with that. अभी आपकी डाटा आपके पास आता जा रहा है और आप अपने ड्राइंग को इंप्रूव करते जा रहे हैं, ठीक है जी।
अब आप देखें प्राइस ऊपर गई, प्राइस ऊपर गई, नीचे आई, नीचे आई, फिर ऊपर गई, नीचे आई, एंड फिर ऊपर जा रही है, ऊपर जा रही है। और ये जो जितनी नीचे आ रही है इसको कैसे मेजर करना है मैं आपको बताऊंगा लिटरली। ये इस, इस, you can do that also कि यहाँ तक गई है, यहाँ तक ऊपर गई, नीचे कितनी आनी है, कहाँ तक नीचे आएगी और फिर वापस ऊपर जाना शुरू करेगी। अगर आप इसको लाइन फॉर्म में कन्वर्ट कर दें तो ये देखें high low high low high low high low. तो ये कैसे पता लगेगा कि इस हाई के बाद लो कितना बनना है और उसके बाद अगला हाई कितना बनना है। उसका एक तरीका है, बड़ा सिंपल सा आसान सा तरीका है, कोई बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। अभी हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखें चल रही है प्राइस, नीचे आ रही है, नीचे आ रही है एंड नीचे आ रही है। अब देखें यहाँ तक चली गई थी प्राइस ऊपर, यहाँ तक, ठीक है जी, लेकिन उसके बाद दोबारा वापस उसने आके अपने उस सपोर्ट लेवल को टेस्ट किया जहां पर पीछे बहुत दफ़ा उस लेवल को रिस्पेक्ट कर, कर चुकी है मार्केट, लाइक उस लेवल से सपोर्ट ले चुकी है। ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आप डे वन से शुरू हुए थे, आपको जैसे जैसे डाटा मिलता गया आपने अपनी ला-, आपने अपनी ड्राइंग को इम्प्रूव किया कि मेरा, मेरी जो लाइन है उस डाटा को टच करे ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। अब आपने ये राय, उसके बाद आप करते हैं जी ये, ये देखें ये रेड कैंडल बनी है, उसके बाद ग्रीन कैंडल कैसे सपोर्ट ली है इस जगह पे उसने, और वो ऊपर जाने लगी है प्राइस। देखें ऊपर जाती है कि गिरती है, it's coming down, then again it took a support here, ठीक है। मैं थोड़ा सा जूम कर दूंगा आपके लिए ताकि आपको और बेहतरी से नजर आ जाए। ये इस कॉन्सेप्ट को समझ लें, आपको लिटरली ये, ये जो अभी बुल रिसेशन चल रहा है इसमें बहुत हेल्प करेगा, ठीक है जी। उसके बाद आप आगे चले, ये देखें ग्रीन कैंडल बनती, कितनी स्ट्रॉन्ग मूवमेंट है और वॉल्यूम भी देखें नीचे कितना, ठीक है। There are so many ways of doing this. You can draw a resistance line. पीछे प्राइस ने कहाँ कहाँ पे सपोर्ट ली हुई है, ये एक रेजिस्टेंस है, ब्ला ब्ला ब्ला। हम अभी एक कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं, प्राइस नीचे आ रही है, नहीं जा रही है, ठीक है। अब प्राइस यहाँ पे चले गई है, ओ यार के एस एम की तो प्राइस ऊपर निकल गई, अब जो सा है ना, अब तो नहीं ख़रीदा, अब अब ख़रीद लेता हूँ, अब नहीं ख़रीदा, अब तो वापस आनी नहीं है प्राइस। नहीं, जब भी प्राइस इस तरह से पंप होती है, जब भी प्राइस ऊपर जाती है, मोस्टली अपने उस सपोर्ट लेवल को आके टेस्ट ज़रूर करती है मोस्टली। मैं आपको अभी दस एग्जांपल दिखा सकता हूँ। एक तो ये हमारे सामने चल रही है, ये देखिए प्राइस कैसे ऊपर गई थी, ठीक है जी, इस लेवल पे चली गई थी, ठीक है, लेकिन then it tested it again and then it go back up, ठीक है। अब इधर से कैसे आएगी वापस, I don't know, let's see and see how beautifully इस price came down, tested that level, and that day everyone know that wick it was a huge manipulation in the market, but still See how this line been respected के प्राइस इस लाइन से ऊपर क्लोज हो रही है। That is what you call trend line. ठीक है जी, आपका डाटा जैसे जैसे बढ़ता जाएगा उतना स्ट्रॉन्ग आपका ड्राइंग होता जाएगा। ठीक है जी, आगे देखें कैसे अगले दिन उसी से ऊपर क्लोज होती है, नहीं जा रही। It can go down then again up, but you have some reference. आपने अगर यहां पर पोजीशन खोली है तो आप इस जगह पे अपना स्टॉप लॉस लगाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि प्राइस इस लेवल को सपोर्ट को रिस्पेक्ट कर रही है। अब वो मैं आपको बताता हूं आगे उसका भी एक कॉन्सेप्ट। अब देखें आगे फिर से ऊपर जा रही है, जा रही है, जा रही है, जा रही है, okay, and it's coming down, and ये यहां तक ही अभी हमारे पास डाटा। मैंने आपको अभी सिर्फ इतना सा बताया है, इस वीडियो को एंड तक देखना, सीख लोगे बहुत कुछ और बड़ा काम आ जाएगा ये। मैंने आपको सिर्फ इतना सा बताया कि 21 जुलाई को जब ये बुल रन स्टार्ट हुआ था तो हमने कैसे एक लाइन लगाई थी, जो कि बेसिकली 21 जुलाई को जो हमने लाइन लगाई थी ना, वो बेसिकली ये वाली दो कैंडल्स को टच कर रही थी। तो हमारी उस वक्त में लाइन ये होनी थी, अगर वो अभी होता, अभी तक होती, ये ये लाइन थी हमारी। ठीक है, बिकॉज हमारे पास डाटा जैसे आता गया, we want to touch the line to as many points as we can, and if you see the, so this is end up here. ठीक है जी, इसको जितना मर्जी आगे ले जाएं। ठीक है जी, अब आप ये देखें, एक एक बात का हमें पता लग गया कि ये जो ग्रीन लाइन है, ये जो ट्रेंड लाइन है, ये एक सपोर्ट लाइन बन चुकी हुई है इस अप ट्रेंड की। इस लेवल से प्राइस ऊपर जाती है, वापस इधर से सपोर्ट लेके फिर ऊपर जाती है, फिर वापस इधर से सपोर्ट लेके ऊपर जाती है। लाइन में चले जाएं तो ये देखें, high low high low high low, but every time price जितनी भी ऊपर जा रही है इस लो के पास ज़रूर आती है और फिर वापस ऊपर जाती है। ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया। अब इधर मैं आपको एक सिंपल सी आसान सी चीज़ समझाने लगा हूँ। जब आपने एंट्री लेनी है, जब आपने किसी भी कॉइन में कुछ कुछ भी खरीदने जाना है, आप इधर एंट्री लेंगे या आप इस जगह पे, या जब प्राइस इस लेवल पे आएगी इधर एंट्री लेंगे। ऑफ कोर्स जब नीचे होगी ना, तो आपकी सपोर्ट लाइन आपको ये बताती है कि भाई एंट्री आपने इस सपोर्ट लाइन के आसपास लेनी है। ठीक है, फिर अगली बात, अगली बात, अगला आगे, इससे आगे ना मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि ये जब हाई हुआ तो ये कैसे पता लगेगा कि लो कितना हो जाएगा, और ये कैसे पता लगेगा अगला हाई कितना बनेगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी चीज़ दिखा दूँ। अच्छा, मैं अपने बाइनांस वाले भी घर ही जा रहा हूँ। एनीवेज, हाँ, ये अब ये देखें, ये मैंने कल ड्राइंग्स बनाई है बैठ के, तो मैंने ये देखा कि यार अच्छा अब नेक्स्ट बाय जोन जो है ना, जब प्राइस इस वाले लेवल पे आएगी मैंने इधर बाय करनी है, इधर नहीं मैंने अभी बाय करनी, जब इधर आएगी फिर मैंने बाय करनी है, और इधर जाएगी तो मैंने सेल करनी है, इधर आएगी तो मैंने इधर बाय करनी है और इधर जाएगी तो सेल करनी है। इसको कहते हैं स्विंग ट्रेडिंग, ठीक है। Swing, you swing high swing low, आप शॉर्टिंग भी कर सकते हैं if you like, you decide how you want to do. जब मैंने यहाँ पर बाय करना है तो मेरा स्टॉप लॉस इसके नीचे होगा, जब मैंने यहाँ पर बाय करना है तो मेरा स्टॉप लॉस इसके नीचे होगा। Simple is that. Stop loss, stop loss below the last swing low. ये बहुत बड़ा स्टॉप लॉस है, मैं बता रहा हूँ, but this is, this is why it's a safe stop loss, because हर दफ़ा जब प्राइस नीचे आती है तो अपने पिछले स्विंग लो से नीचे नहीं जा सकती, क्योंकि अगर वो पिछले स्विंग लो से नीचे गई है तो इसका मतलब है कि ट्रेंड रिवर्सल हो गया। क्यों? जब आप देखें अगर प्राइस ये बना रही है तो अभी तक ट्रेंड अप ट्रेंड में है, लेकिन अगर प्राइस का लो बने ये, और इसका मतलब है कि अब ये वाला अप ट्रेंड, ये जो अप ट्रेंड चल रहा था ये ख़त्म हो गया, अब जो लो बना है वो उससे नीचे बना है, प्रॉबेबली जो नया हाई बनेगा वो पीछे वाले हाई से नीचे बनेगा, तो इसका ट्रेंड रिवर्सल, ठीक है, उल्ट हो गया, ठीक है जी। इसलिए हम अगर अपना स्टॉप लॉस इसके नीचे रखते हैं तो तभी हिट होगा जब अप ट्रेंड ख़त्म हो जाएगा, ठीक है ना। अच्छा, एनीवेज ये एक दूसरा टॉपिक आ गया। मैं असल में मेरा गला बड़ा ख़राब है और अभी तक बड़ी हैरत की बात है मुझे खांसी नहीं आई, दैट्स वेरी गुड, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा खांसी आ रही थी। अब मैं वापस जा रहे हैं हम लोग उस वाले चार्ट में, और वो कहाँ गया चार्ट, ए, बी कैसे क्या था, के S M U S D T, हमने कू कॉइन का खोला हुआ था हमारी, हाँ यस। सो अभी तक हमने सिर्फ ये बनाई है, हमें ये नहीं पता स्विंग हाई स्विंग लो नहीं किया। Let's say, let's say, let's say आप डेट पे थे इस वाली, इस वाली डेट पे थे, आप इस वाली डेट पे थे अभी, लेट्स से अभी तक मार्केट पहुंची यहाँ तक, आपको नहीं पता आगे क्या होना है, ठीक है, आपको बिल्कुल नहीं पता कि आगे क्या होना है, तो आपको नहीं पता कि ये इससे आगे क्या नीचे जाएगी या नहीं ऊपर आएगी। आपने देखा कि ओके जी माइट भी कल भी प्राइस ऊपर जाए, आपने देखा वेरी गुड यार प्राइस और ऊपर चलेगी, वेरी गुड, फिर हो गई, आपने कहा ओए रेड कैंडल बन गई है एंड बड़ी स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल बनी है, ठीक है जी, हम्म, it can be a retracement. देखिए प्राइस कभी भी एक ही लाइन में ऊपर नहीं जाती, ऐसे नहीं प्राइस ऊपर जाती, ठीक है। प्राइस कैसे ऊपर जाती है, पुम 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 पुम, ठीक है। ये जो चीज़ें हैं, ये ये जो इसको रिट्रेसमेंट बोलते हैं, ठीक है, ये वाला, तो ये ये देखिए प्राइस कैसे ऊपर जा रही है, टू टू, और ये it can be a retracement, so this can be a retracement, ठीक है। तो इसको कैसे देखना है कि ये रिट्रेसमेंट कहाँ तक नीचे आएगी, हमें कैसे पता कि कितनी नीचे आनी है ये, ठीक है ना। क्योंकि हमने क्या कर, हमने तो भाई, हमने तो हमने तो कहाँ पर ख़रीदनी है, प्रो-, प्रो-, अ, एंट्री करनी है हमने इस ट्रेंड लाइन के पास, इस ग्रीन लाइन के पास जब प्राइस आएगी तब करनी है, हमने इधर नहीं करनी है एंट्री, ठीक है। अब आप देखिए इधर आप, अब ये हाई बना हुआ है, it can be a, it can go next day up like that, but this is a bearish, like it's a retracement has started. तो इस दिन अब आप बैठते हैं, आप कहते हैं ओके यार ये अब मैंने देखना है कि मैंने अब अपनी एंट्री के लिए तैयार होना है, मैंने कहाँ पर एंट्री करनी है। यहाँ पर एक टूल कहते हैं फिबोनाची रिट्रेसमेंट, ठीक है। यहाँ पर जाके आप फिबोनाची रिट्रेसमेंट का कर सकते हैं। मैंने इधर अपने पास वो किया हुआ, जहाँ से ट्रेंड स्टार्ट हुआ था वहाँ से लेके उसका जो मैक्सिमम आज तक हाई बना वहाँ तक ले जाएं, ठीक है। तो आपको तीन लेवल मिल, तीन लेवल, चार लेवल बड़े इंपॉर्टेंट है। 23 लेवल है, 38 लेवल है, 50 है, 60 है, ये बड़े इंपॉर्टेंट लेवल है। तो प्राइस जो सा ना यहाँ से इस लेवल पर भी सपोर्ट लेके वापस जा सकती है कि आपकी जो सी रिट्रेसमेंट है वो ये भी कर सकती है कि अब ये नीचे आ रही है यहाँ से ऊपर जाए। एक एक ये कर सकती है कि यहाँ से, यहाँ से 38 लेवल से होके ऊपर जाए, और मैं आपको बताता हूँ कि ये वाला लेवल क्यों इंपॉर्टेंट है। और फिर यहाँ से ये कर सकती है कि 50 लेवल पे होके ऊपर जाए, लेकिन उस केस में हमारा ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गई है, ख़तरनाक हो गया, ठीक है। इसके बाद रिवर्सल हो सकता है, और ये भी हो सकता है कि यहाँ से 60 लेवल के ऊपर होके ऊपर जाए या डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर जब इस, जब इस लेवल के ऊपर प्रो-, अ, सपोर्ट ले तो आपने कंफर्मेशन के बगैर लॉन्ग पोजीशन नहीं लेनी, ठीक है जी, क्योंकि ये डाउन ट्रेंड की भी निशानी हो सकती है कि डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो गया। बहरहाल इतना कॉम्प्लिकेट ना करें, मैं आपको सिंपल बता रहा हूँ कि आपने ये जो रिट्रेसमेंट स्टार्ट हुई है इसको कैसे, तो आपका एक ये लेवल बड़ा इंपॉर्टेंट है जी, ये वाला, ओहो सॉरी, ये हमने, ये हमने फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगा ली और हमने कहा कि जी ओके ये या तो यहाँ से सपोर्ट ले सकती है ये इस लेवल से, या इस लेवल से सपोर्ट ले सकती है। अब देखिए प्राइस जब यहाँ पे आ रही है तो ये ग्रीन लाइन तो हमारी पहले से लगी हुई है, सपोर्ट लाइन है, तो और हमारा 38 लेवल भी उस पर आ रहा है, तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। होपफुली यहाँ से लेगी या यहाँ से भी ले सकती है। एनीवेज हम वापस चलते हैं, हम अपना प्राइस को मूव करते हैं। ओहो हो, ये नहीं उड़ाना था मैंने, मैंने बेसिकली ये जो वाइट कलर की ड्राइंग मैंने कर दी ना ऊपर ये। अच्छा अब आगे चलाते हैं मार्केट को, पम पम पम, ये देखें यहाँ पर आई है ऑलमोस्ट 37 के पास, 38 के पास, और अब ग्रीन कैंडल बनी है, इसका मतलब है कि प्राइस ऊपर जाएगी, लेकिन नहीं, फिर नीचे आई है। और यहाँ पर हमारी ये फिबोनाची रिट्रेसमेंट को उड़ा भी दें, इसको 2 मिनट के लिए मैं साइड पे कर देता हूँ, ए, ये देखें इसको साइड पे कर दिया तो हमारी ग्रीन लाइन ही हमें बता रही कि ये एक बड़ा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, यहाँ से नीचे नहीं जानी चाहिए प्राइस। लेकिन अगर हम फिबोनाची रिट्रेसमेंट यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ उसका भी ये 38 लेवल है, it's very very much, it's very much chances कि अब प्राइस ऊपर जाएगी, which means, which means इसका क्या मतलब है कि this is your buy zone, this is your buy zone, and that is how I have drawn all those buy zones in, in the, in the charts.
अच्छा, अब ये तो पता लग गया कि भाई यहाँ से प्राइस ऊपर जाएगी, लेट्स से यहाँ से प्राइस ऊपर जाना शुरू होती है तो कितनी ऊपर जाएगी, अग, अगली दफ़ा कहाँ से होके वापस आएगी, उसके लिए फिबोनाची रिट्रेसमेंट एक्सटेंशन है, पिछला लो हाई और जो नया जहाँ से रिट्रेस हुई है वहाँ तक, वहाँ तक ले आए, ठीक है। और नॉर्मली लोग ये समझते हैं इट कैन बी रॉन्ग और it can be completely right कि जहाँ यहाँ से जो पाथ बनेगा वो प्राइस 1.6 लेवल तक जानी चाहिए। It can go to here, it's enough because इसने ऑलरेडी पिछले वाले से हाई हाई बना लिया है, ठीक है जी। अब हम देखते हैं कि प्राइस यहाँ पर जाती है या यहाँ से होके नई रिट्रेसमेंट लेती है। Again this Fibonacci retracement tool is only for you to see the level, जो की इंपॉर्टेंट लेवल है उसके ऊपर आप तैयार हो जाएं कि मैंने कुछ एक्शन करना है, ठीक है। अब आप चल रहे हैं चल रहे हैं, प्राइस नीचे जा रही है and then look at this, तीन दिन बाद प्राइस जाती है and it almost go to that 1.6 level, ठीक है। इसके बाद इसे नीचे आना चाहिए, इससे ऊपर भी जा सकती है। सो वी वी से ओके पम हम्म रेड कैंडल बन गई है, wow, then it almost exactly almost 1.6 level. Fibonacci is that beautiful. Why? कोई बहुत सारे लोग इसके खिलाफ हैं, बहुत सारे लोग इसके हक में। ये फिबोनाची टूल बहुत सारे लोग दुनिया में यूज़ करते हैं, इसलिए ये लेवल्स के ऊपर बहुत सारे लोग डिसीजंस ले रहे हैं, उसकी वजह से मार्केट के अंदर जो है ना इसका एक स्ट्रॉन्ग रेफरेंस पॉइंट बन रहा है। दैट्स द होल रीजन, ठीक है जी। ये देखें, अब उसके बाद एक बेरिश साइन है, इसके बाद इसके लिए थोड़ा सा आपको प्राइस एक्शन आना चाहिए, लेकिन ये देखें let's say it is a next retracement, ठीक है जी। लेट्स से अब अब हमें क्या पता लगेगा कि प्राइस यहाँ से यहाँ तक गई थी, ठीक है। अब लेट्स से यहाँ से ये एक नेक्स्ट रिट्रेसमेंट कर रही है, ठीक है। मैंने क्या बताया था कि प्राइस कैसे चल रही है, U U U U U U, ठीक है। अब लेट्स से ये जो सा है ये अब एक नेक्स्ट रिट्रेसमेंट बनाने लगा है, तो अब हमने कैसे ये फाइंड आउट करना है कि भाई इससे आगे प्राइस कितनी नीचे जाएगी। बड़ा सिंपल है, मैंने अभी आपको फिबोनाची टूल पकड़े, लो से उठाएं, अब नया हाई क्या बना है ये वाला, इधर तक लगाएं। क्या मैंने बताया था, या तो 38 लेवल बड़ा इंपॉर्टेंट है या 50 लेवल बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो या तो इसे 38 से सपोर्ट लेनी चाहिए या 50 से। ये भी हो सकता है कि 23 से सपोर्ट लेके चला जाए, देखें क्या करता है। And it went down almost to 50 which is little bit dangerous, ठीक है। और ये बड़ी कातिल किस्म की कैंडल थी, बहुत सारे 3 बिलियन की लॉन्ग पोजीशंस इस दिन में लिक्विडेट हुई थी, लेकिन प्राइस जो सी है 38 लेवल से ऊपर बंद हुई है और हमारी ग्रीन लाइन से ऊपर बंद हुई है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। अब आप ओवरऑल देखें हो क्या रहा है, मैंने एक सिंपल ग्रीन लाइन लगाई थी and I my price is always taking a support over there, but अगला स्विंग लेवल कैसे फाइंड आउट करना है, अगला जब स्विंग लो बनने के बाद जो नेक्स्ट हाई बनेगा वो वो लेवल क्या होना चाहिए, उसके लिए मैंने आपको बता दिया ना कि फिबोनाची आपने यूज़ करना है और उसके जो डिफरेंट लेवल्स हैं वो आपको बताएंगे कि यहाँ से प्राइस वापस सपोर्ट लेके जा सकती है, और जो भी लेवल आपकी ग्रीन लाइन के पास हो वो ज़्यादा पॉसिबिलिटी के वहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर जाए। अब आप आगे चलते हैं, आप कहते हैं okay green candle green candle. अब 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 ये देखना है कि यार ये जो अब ऊपर जाना शुरू हुई, नेक्स्ट हाई क्या बनेगा। अभी आपको बताया था पिछले वाले लो से अगले वाला हाई उठाएंगे और जहाँ से सपोर्ट लिया पे लेके आएंगे तो एक नए नंबर्स आ जाएंगे आपके पास। तो इसका मतलब है कि अब जो है ना प्राइस यहाँ से ये 1.6 लेवल है, ठीक है, 1 पॉइंट ये भी है ये, लेकिन ये 1.6 है। अगर ये इस लेवल पे जाती है तो आ, वहाँ से बहुत ज़्यादा चांसेस है कि दोबारा से रिट्रेसमेंट लेगी। इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा ये है कि आपने यहाँ पे पोजीशन खोली है, आप यहाँ पे सेल कर दें, आप एग्जिट हो जाएं, और शॉर्टिंग करनी है तो फिर शॉर्टिंग करें यहाँ से, ओए मेरे लाइट, और शॉर्टिंग करनी है तो फिर शॉर्टिंग करें यहाँ से। और फिर नेक्स्ट लो लो लेवल फाइंड करने का फ़ायदा क्या है? उसका फ़ायदा ये है कि आप रेडी हो जाएं कि यार यहाँ पर मैंने दोबारा से नई पोजीशन खोलनी है। तो आप क्या कर रहे हैं कि अब आप देखते हैं कि जी अब मार्केट चल रही है टर्न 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 टर्न, ये देखें ये 0.7 लेवल से ही होके वापस चली गई, ठीक है, 0.7 लेवल से। इसको मैं थोड़ा सा इधर कर देता हूँ ताकि आप लोगों को नज़र आ जाए। तो अब प्राइस ज़ीरो पॉइंट सॉरी ये ये वन वन लेवल से होके तकरीबन ऑलमोस्ट वापस चली गई, यानी कि 1.6 तक नहीं गई यहाँ, लेकिन इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट मैं आपको बताता हूँ। ए, एक में मैं थोड़ा सा डाटा और चला दूँ, ठीक है जी। अच्छा अब ये देखें, इंपॉर्टेंट ये है कि इनको उड़ा देते हैं। इंपॉर्टेंट ये है कि ये वाला जो हाई है ये पिछले वाले हाई से हायर है, तो इसका मतलब है कि we are still in up trend. ये हाई पीछे वाले हाई से ऊपर बना है तो we are still in up trend. अच्छा आप ये काम ओवरली चार्ट में कर लें, 15 मिनट वाले चार्ट में कर लें, मैं डेली चार्ट में स्विंग ट्रेड के लिए कर रहा हूँ, ठीक है जी। और it's the same concept of a trend line. One trend line is giving me a reference point कि यार यहाँ पर बाय करना है, यहाँ पर बाय करना है, यहाँ पे सेल करना है, यहाँ पर फिर बाय करना है, यहाँ पर फिर सेल करना है, यहाँ पर फिर बाय करना है, प्रॉबेबली यहाँ पर फिर सेल करना है। If you are doing a swing trading, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हैं, आप आप प्राइस के साथ साथ चल रहे हैं और आप ने प्रेडिक्ट किया हुआ है कि यार प्राइस किधर कितना ऊपर जाएगी कितना नीचे आएगी। और इस पर्टिकुलर केस में मैंने आपको एक एक लेवल निकाल के दिखाया। एग्जैक्ट यही फॉर यही कॉन्सेप्ट मैंने यूज़ किया है डे वन से जब का ये बुल रन स्टार्ट हुआ है। और उसके ऊपर आप देख लें कि जितनी दफ़ा भी प्राइस ऊपर गई है वापस उसने अपनी उस ट्रेंड लाइन को जो हमने शुरू में ड्रा ड्रॉ की थी उसको उसने आके टेस्ट किया है और फिर ऊपर किया, और ऊपर कितना जाएगी उसके लिए फिबोनाची टूल हमने यूज़ किया है। और उसकी बेस पे मैंने आपको ये सारे का सारा जो चार्टिंग करके है मैंने आपको सारी की सारी दी है। ये आपको सिखाने का मतलब इसलिए था आप भी अपने ट्रेडिंग व्यू के अंदर इस तरह से चार्टिंग कर लें और फिर उसको फॉलो करें प्राइस को। आप देखें कि यार मैंने जो चार्टिंग की थी, मैंने जो अपना नॉलेज इम्प्लीमेंट किया था वो कितना सही था कितना गलत था, ताकि आप अपने आने वाले नेक्स्ट टाइम को और बेहतर तरीके से कर सकें। मैं इसमें बहुत सारे, ये देखें ये कहाँ चढ़ी हुई है प्राइस, ये देखें ये प्राइस कुछ नहीं किया, ठीक है, एक दफ़ा टेस्ट किया अपने इस लेवल को, दूसरी दफ़ा टेस्ट किया and then it pumped up up there and next it might go here. That is what my Fibonacci tool is telling me, ठीक है जी। Otherwise this is my this is my support level, ठीक है। अब हम एवेक्स पे चले जाते हैं, ठीक है। क्या कर रहा है एवेक्स? एवेक्स क्या कर रहा है जी, बड़ा पंप हो गया and it should go back here. I pump हो गया, मैंने अब इधर एंट्री नहीं लेनी भाई, चाहे इधर से इधर भी चला जाए। I I don't want to buy expensive, I want to buy here near my support line, near my trend line, ठीक है जी। अच्छा, ये मैंने गलतियां की हुई हैं भाई, मैं आपको बता रहा हूँ। मैंने यहाँ पे बाय किया हुआ and then I waited for whole this retracement and waited for wait for next next higher to get my money out. देखें आपके पास सौ डॉलर है, आप उस सौ डॉलर को कितनी दफ़ा यूज़ कर सकते हैं? आप उस सौ डॉलर को, मैं आपको बता रहा हूँ, आप उस उस सौ डॉलर को आप यहाँ पर यूज़ करें, ऊपर जाएं सेल कर दें, शॉर्टिंग करनी कर लें शॉर्टिंग, फिर दूसरे दूसरी दफ़ा यहाँ पे यूज़ करें, ऊपर जाएं सेल कर दें, एक सौ डॉलर को यूज़ कर लें। लेकिन अगर आपने यहाँ पर बाय कर लिया, आपने डिसीजन लिया सौ डॉलर का यहाँ पे, अब आप वे नीचे आ रहे हैं लॉस में, बड़ा माइनस, आप कह रहे हैं यार रिकवर कब होगा? अब ये ऊपर जाएगा और फिर आप सेल करेंगे और फिर नीचे आएगा और यहाँ पर फिर आप दोबारा एंट्री करेंगे। एक सौ डॉलर आपका एक डेढ़ हफ्ते फंसा रहा, उस पैसे को आप कितना यूज़ कर सकते थे, ठीक है। That's the whole concept of swing trading. कोई रॉकेट रॉकेट साइंस नहीं है भाई। ऑफ कोर्स इसके साथ आप थोड़ा सा अपने दूसरे इंडिकेटर्स को सीख लें तो आपकी एंट्रियां जो सी हैं वो ज़्यादा बेहतर हो जाती हैं, आपकी एंट्रियां ज़्यादा स्मार्ट हो जाती हैं। फॉर एग्जांपल आप अगर आप अगर यहाँ पर हैं, यहाँ पर हैं और आप देखेंगे यार अच्छा आर एस आई यहाँ पे है, आर एस आई किस लेवल पे है, आर एस आई के अंदर बुलिश डाइवर्जेंस तो नहीं बन रही, आर एस आई के अंदर बेरिश डाइवर्जेंस तो नहीं बन रही। बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, वो भी सिखा दूंगा किसी वीडियो में। सिंपल ये है कि प्राइस अगर गिर रही है और आर एस आई में हायर हायर बन रहे हैं, तो अगर प्राइस देखें, प्राइस का प्राइस का प्राइस सॉरी सिंपल आर एस आई ये है कि जी प्राइस इस तरह से चल रही है, ठीक है, और आर एस आई भी उसको मिरर कर रही है, तो it's a normal way of. But let's say price चल रही है नीचे और आर एस आई बना रही है हायर हायर, तो हायर हायर बना रही है, तो इसका मतलब है कि ट्रेंड रिवर्सल हो सकता है। अब वो नीचे है तो बेरिश डाइवर्जेंस है, ऊपर है तो बुलिश डाइवर्जेंस है। अच्छा अगेन कॉम्प्लिकेट नहीं करना हमने इस वीडियो को, because I want you to use that knowledge जो आपको दिया है। इससे भी बहुत अच्छे अच्छे नॉलेज हैं भाई, आइडिया ये है कि एक दफ़ा एक चीज़ को पकड़ें, समझ लें, सीखें। मेरा गला आज इतना ख़राब है, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं ये I am taking an inhaler कि मैं ज़्यादा बोलता हूँ, थोड़ा कोल्ड में जाता हूँ तो मेरे गले में इतनी खांसी आती है कि बोला नहीं जाता। उसके बावजूद मैंने बैठ के तकरीबन चौंतीस मिनट की वीडियो रिकॉर्ड किया और एक मिनट के लिए मैं चुप नहीं किया। क्यों की है? Because I know that कि जो अगले दो तीन हफ्ते हैं आने वाले, they are very very important. They there you can make very good money. Go on, go on YouTube, watch some good YouTubers जो कि डेली, जिनके पास टाइम है डेली, वो आपको अपडेट कर रहे हैं कि यार अब ये वाला कॉइन ऊपर जाने वाला है, अब ये वाला कॉइन ऊपर जाने वाला है। उस कॉइन के बारे में जब आपको बता रहे हैं कि कोई कह रहा है जी फैंटम ऊपर जाने वाला है, फैंटम खरीदो, फैंटम खरीदो, ठीक है, तो फैंटम तो खरीदो भाई, लेकिन किस लेवल पे खरीदो? आपने स्मार्ट बन के इन होना है या आपने न्यूज़ पढ़ के इन होना है? एंड that's, मैं, मैंने नई जॉब शुरू की है, मैं बहुत बिजी हूँ वहाँ पे, मैंने ट्रेडिंग बिल्कुल बंद की हुई है आजकल, लेकिन स्टिल मैंने कल पूरी रात लगा के ये मैंने आप लोगों के लिए पोस्ट किए हैं। माइट भी कुछ लोगों को हेल्प करें, माइट भी कुछ लोग कहें कि यार ये क्या बेसिक सी चीज़ सिखा रहा है, लेकिन भाई हो यही रहा है मार्केट में, this is all, ठीक है। इसके साथ आप और बहुत सारी, जब आप बेसिक बेसिक सीख लेते हैं फिर आप डिफरेंट चीज़ें और ऐड करनी शुरू कर देते हैं अपने टेक्निकल एनालिसिस में to make it even more better. But basic यही है भाई, आप ट्रेंड लाइंस के साथ काम कर लें, आप पैटर्न्स के साथ काम कर लें, आप टूल्स के साथ काम कर लें, आप फिबोनाची रिट्रेसमेंट की बना लें, आप आर एस आई की स्ट्रैटेजी बना लें, वट एवर, आप बोलिंजर, बोलिंजर बैंड को यूज़ कर लें जो बहुत दुनिया यूज़ करती है। Again you need to know कि what you are doing. That was one way of showing you कि आप कैसे अपनी ट्रेंड लाइन ड्रॉ करें और उसके अंदर देखें। अब देखें, मैं आपको बड़ा क्विकली दिखाता जाता हूँ। ये एक पैटर्न बना हुआ है, मेरा ये ख्याल है कि पैटर्न के ऊपर ब्रेकआउट के ऊपर मैं एंटर होऊंगा, ठीक है जी। उसके बाद आप डॉज में क्या हो रहा है, डॉट में क्या हो रहा है, उसके बाद आपका आगे जी एफ टी टी में क्या हो रहा है, एफ टी टी में ये मैंने अपने पोस्ट कर दिए हैं, उस पर जाके आप ले सकते हैं और ख़ुद भी करें। पिछली डेट्स में चले जाएं, यहाँ पर ड्रॉ करने की कोशिश करें, डाटा को कट कर दें, लेट से यहाँ पे, यहाँ पे ले जाएं, ठीक है। आप कहें कि यार अच्छा ये, ये लेट से, लेट से, लेट से मैं अब एक छोटी सी मिसाल देने लगा हूँ आपको, कोई लाइन शाइन नहीं है, हालांकि यहाँ पे आप एक लाइन भी लगा सकते हैं, बड़ी सिंपल सी। कितना लगानी यार, तो अभी आपने तो बड़े आराम से लगा ली थी, हमसे लाइन नहीं लगी, कुछ भी नहीं यार, लाइन लगानी है और कोशिश करनी है वो मैक्सिमम नंबर ऑफ कैंडल्स को टच करे, लेकिन बिला वजह नहीं कि नहीं नहीं यार ये, ये इस वाली को भी टच करवा देता हूँ, नहीं नहीं, मैक्सिमम नंबर ऑफ कैंडल्स को वो बस टच करे, ठीक है। ये लाइन लगा दी है मैंने, ठीक है। अब आप कह रहे हैं अच्छा यार कल क्या होगा, पता नहीं क्या होगा यार, अच्छा ये ओ वाओ ये तो किसी को भी नहीं पता था, अब क्या होगा, अब मैं ख़रीदूँ यहाँ पे? नहीं यार, मैंने इस लाइन के पास ख़रीदना है जब प्राइस आएगी। ये मैंने ना अभी देखा क्या हुआ है, मैं कुछ भी नहीं देखा, कुछ भी नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ लिटरली। मुझे ये अभी ये एफ टी टी का मैंने चार्ट खोला हुआ है, मुझे ये भी नहीं पता किस डेट में बैठा हूँ मैं, मैं सिर्फ बता रहा हूँ कि you can do it again and again and again in different and practice practice and then you you look at this, look at this, now now look at this, You see that? You see that what is happening? We just draw this line which is touching this, and price इतनी पंप होने के बाद still going close to that green line. And you want to, you don't want to be a trader who enter here. No, no. You want to be a trader हो जो यहाँ पर एंट्री करे। इसलिए फोमो में नहीं आना, न्यूज़ में नहीं आना। ये देखिए, आई मीन, हाँ, अभी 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 मैंने एक लाइन लगाई है आपको, मुझे ये भी नहीं पता कौन सी डेट में है ये, ये चल रहा है। रैंडम उठा लें यार, प्रैक्टिस करें। ये देखें, ये देखें, अब आप ये यहाँ से, अब, अब ये कैसे पता लगेगा कि ये वापस कैसे जाएगी? सिंपल, ये देखें, मैंने अभी आपको बताया, ये, ये यहाँ से, ये, ये लो था, ये हाई था, ये 38 लेवल के ऊपर सपोर्ट लेके वापस जा रही है। That's it. Come on guys, I am telling you, इस वीडियो को 10 दफ़ा देखें। मेरा कोर्स ना करें, किसी और का कोर्स करें जाके। मेरे से खरीद के करना है, मेरे से खरीद के करें। यूट्यूब पे फ्री वीडियोस देख देख के, देख देख के करना है, फ्री वीडियोस देख के करें। उसका, उससे करना है जिससे आपको, जिसकी आपको समझ आती है। एंड then practice मेरे भाइयों, because this, this bull session can change your life. एक दफ़ा आप स्ट्रेंथन होंगे, आपके पास सरमाया आएगा, आप जॉब क्रिएट करेंगे, आप लोगों को आगे काम देंगे। That's how you change the world. ठीक है जी, मेरे तरीके से हज़ार लोग इख्तलाफ कर सकते हैं, I respect them, मैं उनके क्रिटिसिज्म की रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन बात को समझें प्लीज़। मैं इधर किसी से मुकाबला करने नहीं आया हुआ, ना मुझे कोई व्यूज़ चाहिए ना कुछ भी। मुझे सिर्फ ये चाहिए कि अगर इस चीज़ को यूज़ करके पूरी दुनिया पैसा कमा रही है तो हमारे पाकिस्तान के लोग क्यों नहीं, हमारे पाकिस्तान के लोगों का क्यों नहीं फ़ायदा हो सकता? That's the whole game. आप खुद सीखें, आगे 10 लोगों को और सिखाएं। This is, this should be your passion कि यार मैंने तो कमा लिया है, मैंने आगे सोसाइटी को क्या दिया। नॉलेज, तरीका आप सिखाते हैं। आपके पास अच्छा तरीका शेयर करें यार हमारे साथ, इधर आएँ, इस वाले चैनल पे आएँ, इस पे अपना टेक्निकल एनालिसिस पोस्ट करें, सिखाएं लोगों को। सिग्नल लेके, सिग्नल दे के उसको बता के, I mean no no no, try to teach people, that's my passion is. ठीक है जी, ले यार मैंने सुबह जॉब पे जाना है, मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं ये एक दफ़ा ये वीडियो बना दूं ताकि इसमें एक बेसिक तरीका आपको बता दूं, जिनको समझ नहीं ना ये क्या हो रहा है, ये क्या किया क्या यार, ये कौन सा चार्ट, ये ओवरली चार्ट ये किस तरह से लिख रहा है, और के एस एम क्या चीज़ है, ये किस तरह से इसने चार्ट खोल लिया, अब ये चार्ट खुल गया, इसको, इसको रब कैसे करना है। बेसिक कोर्स कर लें, यूट्यूब पे वीडियो सर्च कर लें, मेरे चैनल से जाके देख लें, किसी और के चैनल से जाके देख लें, समझ लें क्या होती है, मैंने कैंडल्स क्या होती है, कैंडल का ग्रीन बनना क्या है, रेड बनना क्या है, कैंडल के ऊपर एक लंबा सा डंडा है, कैंडल के नीचे एक लंबी सी स्टिक है, वो क्या मतलब है उसका।
एक एक चीज़ इतने आसान लफ्ज़ों में मैंने सिखाई है और समझाने की कोशिश की है बिल्कुल देसी स्टाइल में, ताकि आपको समझ आ जाए। और उसके बाद हर बंदे ने अपना स्टाइल डेवलप करना है। कुछ लोग अपना स्टाइल डेवलप करते हैं, बहुत सारा लॉस करवाते हैं, फिर वो सीखते हैं। कुछ लोग अपना स्टाइल डेवलप करते हैं और उससे में बड़ा पैसा कमाते हैं। कुछ लोग कुछ मिनटों में हज़ारों डॉलर कमाते हैं। कुछ लोग मेरी तरह स्विंग ट्रेड करते हैं और वो कहते हैं अच्छा यार मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं बैठ के फोर आवर्स के ऊपर ट्रेड कर सकूं, या मैं बैठ के, you can do, you can do this trend line all the time. Look at there, look at here. I'm in, I'm in a 4 hour chart, okay? I'm in a 4 hour chart. Look at this. You can just, oh sorry, you can just draw the line here. Look, look at this. I'm gonna, I'm gonna tell you a very quick thing here. Look at the beauty here. हाँ, ये हाई बना, ये हाई फोर आवर्स में बैठा हूँ। इस, इसके, इस हाई के बाद ये जो स्विंग लो हो रहा है कहाँ तक जाएगा नीचे, ये आप every time frame you can do this. Again यार शायद आप लोगों को ना लग रहा होगा यार कितना क्रेजी होके बोल रहा है, लेकिन the point is that I really want you to learn this is small simple things. एक दफ़ा आप सीख लेंगे, दस लोगों को और सिखाएंगे, लोगों की ज़िंदगी बेहतर होगी इससे। एंड ट्रेड सेफली, उसी पैसे के साथ ट्रेड करें। और इस सारे टेक्निकल एनालिसिस को करने के बाद ये नहीं है कि बस हमने जी बनाया था, ताबिश ने बताया था या मैंने कहीं से सीखा था, लेकिन प्राइस तो वहाँ पर रुकी नहीं। This is still a market, this is still a very manipulated market, this is still a very volatile market. जिसका क्या मतलब है कि if you understand the where the price is going to move, how the price is moving, you can make a lot of money. और अगर आपको नहीं पता और आप पोजीशन, ओ यार मैंने पहले भी कोटी में पैसे कमाए थे, मैंने अभी भी बनाए, मैंने पहले भी ethereum में पैसे बनाए थे, मैं अभी भी बना लूँगा, मैंने पहले भी, ऐसा नहीं है भाई, डोंट गैम्बल, ठीक है जी। ये एक तरीका मैंने सिखाया आपको, जो कि मुझे लगता है कि इस बुल सेशन में मेरे पास इसी चीज़ का टाइम था। मैंने शुरू में ही अपनी ये ट्रेंड लाइंस ड्रॉ करनी शुरू कर दी थी और मैंने एक वीडियो भी, मुझे उस वक्त में भी इसकी इंपॉर्टेंस का पता था, तो मैंने एक देखें आज से तीन हफ्ते पहले, कब क्या टाइम था जी, आज हमारे पास उन्नीस सितंबर हो गया है, उन्नीस सितंबर और से पीछे चले जाएं तो उन्नीस सितंबर से एक वीक दो वीक और हम लोग अगस्त के आखिरी हफ्ते में, मैंने कब वो वीडियो पोस्ट की है, मैंने ये वीडियो पोस्ट की है ये अट्ठाईस अगस्त को। मैं अट्ठाईस अगस्त में डाटा काट देता हूँ और आप वो वीडियो आपने उस वक्त देखी होती और आज आप देखें ग्रोथ कहाँ तो हुई हुई है, आपको समझ आ जाएगी कि मैं बात क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि एक दफ़ा आप ये सीख लें तो आपको, ये देखें अट्ठाईस अगस्त पे चले जाते हैं हम, ठीक है जी। अट्ठाईस अगस्त कहाँ पे थी, छब्बीस अट्ठाईस, ये देखें अपनी सपोर्ट लाइन को टच कर रही थी अट्ठाईस अगस्त से लेके उस वक्त अगर इस वाले स्विंग लो पे किसी ने पोजीशन खोली होती और इस चीज़ को समझा होता तो आज वो कितनी ट्रेड्स कर चुका होता। एक ये ट्रेड बनती थी अट्ठाईस अगस्त को, इक्यावन परसेंट ग्रोथ, ठीक है जी। सेल करता यहाँ पर दोबारा खोलता पोजीशन, ठीक है, और उसके बाद आपकी एक।
ये पोजीशन बनती थी, ठीक है जी। 43% ग्रोथ, अपने पैसे को दो दफ़ा यूज़ कर सकता था। 28 अगस्त को वीडियो मैंने बनाई थी, ठीक है। देखें बात यह है कि मुझे यार कोई ज़रूरत नहीं है इन चीज़ों की, मैं आई मीन लिटरली मैं मुझे ज़रूरत नहीं है ये वीडियोस बना के पोस्ट करने की और आप लोग ये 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 टेलीग्राम का चैनल चलाने की, मेरे पास लिटरली टाइम नहीं है। मैं पिछले दो हफ्ते से खुद अपनी ट्रेड नहीं कर पा रहा, लेकिन मैं आपको वैसे ही बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप अगर फुल टाइम जॉब कर रहे हैं जैसे मैं कर रहा हूँ, मैं नहीं कर सकता यार हर घंटे जॉब, हर घंटे हर पंद्रह मिनट की मैं ट्रेड नहीं कर सकता। मैंने की है पीछे and I made good money, it's no problem with that, it's it's no problem with that style of trading. लेकिन प्रॉब्लम इज दैट कि हर बंदे के पास अपना अपना स्टाइल है, हर बंदे के पास अपना अपना टाइम है, हर बंदे का अपना अपना कैपेसिटी है। मैंने ये ट्रेड, ये swing high, swing low, swing high, next buy कहाँ पे बनता है, यहाँ पे रेडी हो जाए यार बाय करने के लिए यहाँ पे, that's it. Point is that you could have make money एक दफ़ा और दो दफ़ा तो आप अभी तक बना चुके होते। अट्ठाईस को बनाई थी, आज उन्नीस हो चुकी हुई है, ठीक है। ये वीडियो जाके देखें, मैंने इस वीडियो में थोड़ी और डिटेल बना बता दी है। मैंने इस वीडियो को जाके देखे, मैंने उसका नाम लिखा था most simple rule to decide when to when to buy and sell, simple. और मैंने लिटरली यही मैंने आपको ट्रेंड लाइन का बताया, कुछ नहीं कहा उस वीडियो में, ट्रेंड लाइन का बताया मैंने आपको। आज मैंने आज मैंने आपको थोड़ा सा फिबोनाची टूल्स को यूज़ करके थोड़ी सी और एक्यूरेट हाई, स्विंग हाई और स्विंग लो की पोजीशंस निकालनी सिखा दी हैं। उसके अलावा मैंने अपने इस वाले चैनल पे, जिसने अभी भी नहीं खुद से ट्राई करना, इस चैनल के ऊपर मैंने सारी की सारी जो मैंने ये ड्राइंग्स की हुई हैं, इसके मैंने वो डाल दिए हैं। इस वीडियो को शेयर करें यार ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ, ताकि ज़्यादा लोगों को पता लग सके कि जी एक ये एक क्रेजी सा बंदा बैठा हुआ है स्वीडन के अंदर और वीडियोस बना रहा है, और अब desi crypto guru उसने चैनल का नाम रख दिया, ठीक है जी। और मेरा गोल ये है कि आप सब ने गुरु बनना, nobody is your guru, आप गुरु खुद बनेंगे अपने, आपको पता, आप खुद डिसाइड करेंगे आज मैं ये खरीद रहा हूँ, आज मैं ये सेल कर रहा हूँ, अगर आपने इस चीज़ में पैसा बनाना तो, ठीक है जी। मेरी मेरी देखें ना, आप आप पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, कहीं पे भी दुनिया में बैठे हुए हैं, आप पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, लेट से आप पाकिस्तान में बैठ के हज़ार डॉलर से एक लाख डॉलर बना लेते हैं, पैसा कहाँ जाना है, मुल्क के अंदर जाना ना, फ़ायदा कर रहे हैं आप। ये देखें, ये एक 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 मैंने कॉइन के स्विंग लो स्विंग हाई इसी मेथड के थ्रू बना दिए। ज़रूरी नहीं कि एग्जैक्ट एक एक वही होगा, लेकिन you know the zone के यार this is where where I should be ready to buy. मैंने ऊपर बाय नहीं करना, मैंने नीचे बाय करना। बाकी इकोसिस्टम को समझें और ये भी समझें कि पैसा किधर किस तरह से मूव हो रहा है। पहले सोलाना में जाता है, फिर टेरा लूना में जाता है, फिर उसके बाद एवेक्स में गया, एवलॉन्च में। अगला कौन आ रहा है? अगला फै, अगला फैंटम आ रहा है, अगला सोलाना फिर से आ रहा है। तो आपने क्या करना है भाई, सोलाना पंप हो गया ना, कहाँ गया सोलाना मेरा? सोलाना आपका पंप हो गया इधर भाई, इसको आने दे नीचे, देखें आपके सामने हो रहा है ये, किधर गई थी प्राइस, किधर आई है। लोग फोमो में आगे इधर खरीद रहे हैं, ठीक है। आपने एक भाई ट्रेंड लाइन लगाई हुई, उस ट्रेंड लाइन की रिस्पेक्ट करें, ऑलवेज you will see. Luna मुझे खोलने दें, लूना, बल्कि उस लूना ने ज़्यादा प्यारी मूव्स दिखाई हैं। ये देखें प्राइस फाइल की किधर जाती है, फिर वापस अपनी ट्रेंड लाइन को आगे टेस्ट करती है, फिर ऊपर जाती है। ये है पावर ट्रेंड लाइन की, ठीक है जी। आपको मैं बताता हूँ, यह ट्रेंड लाइन आपको एक रेफरेंस दे रही है भाई, आपको एक, एक दिखा रही है कि भाई ये नीचे आने की रेंज है। ये देखें लूना कहाँ पर जाता है, लूना ऊपर जाता है, लूना ऊपर जाता है, और यार अब तो निकल गई प्राइस हाथ से, लेकिन देखें फिर वापस आता है। आपने यहाँ पे बाय करना, फिर ऊपर जाता है, लेकिन आप देखें फिर अपने इस लेवल पे आ रहा है, आपने यहाँ पे बाय करना। ले यार अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, खुश रहें, मेरे लिए दुआ करें। इस वीडियो को प्लीज़ शेयर करें अगर आपको लगता है कि इससे कोई वैल्यू आपको मिली है, किसी और को भी मिल सकती है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लोगों को मेरे चैनल के बारे में बताएं ताकि भी मुझे भी कोई मोटिवेशन मिले, मैं भी कोई डेली बैठ के वीडियो बनाऊँ। और, अ, मेरे लिए दुआ ज़रूर कर दें। अल्लाह हाफिज़।